हेलो सोगत आपका हिंदी कॉमिक वर्ड में जहापर मैं आज आपके ने जेकर आया हूँ ब्लैकेसनेट का एक और एक्साइटिंग पार्ट और यह एक्साइटिंग पार्ट होगा वंडर उमन का स्टार सफायर बनने के बाद का एडवेंचर तो चेले शुरू करते हैं आज का आये टिकिन फिर भी यह बतना नामस्किन है इसे डिस्कराब करना पॉसिबल ही नहीत है बले ही तुम कोई भी पावर रिंग येजर कर लो लेकिन उसकेำकेस आरसकान मैनिपेस्ट इसके बारे में डिसक्राइब करना नामस्किन है बले तुम फिर एंगर विल होप कोई भी लेकिन लव की बात ही कोछ लगे तभी वापर कैरल उसे पुकारते हुए आती है जिस पर डायना उसे पुछती है कि कह ये तुम ने किया उस पर कैरल बताती है हाँ क्योंकि हमें ज़रब थी और हर एक रिंग ने अपना अपना डेप्यूटी चुन लिया और अब तुम मेरी वेक अप हो वहां से जाते हुए कैरल उसे बताती है बाकियों की बात अलग थी फ्लैस एटम और बाकी सबी लोग वो सबी फ्री थे लेकिन तुम ब्लैक लेंटन थी तुम पजेस्टर थी लेकिन फिर भी वाइलेट तुम तक पहुच पाया और तुमने वो किया जो कोई औ और नहीं कर सकता था वो आगे बताती है कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ इस पर वन्डर उपन उसे पुच ती है लेकिन मैं ही क्यूँ कोई और क्यू नहीं इसने मुझे ही क्यू चुना इस पर कैरल बताती है कि यह वाइलेट है स्टार सपायर का कलर कलर अफ लव और तो तुम भी एक स्टार्स सफायर हो जिस पर वह बताती है कि यह सेम तो है लेकिन तुमारे छितनी नहीं जिस पर डायना केती है लेकिन तुमारा लव तो unraelited है और इसलिए रिंग ने तुम्हें चुना जिस पर वो बताती है कि तुम बहुत जल्दी सीख रही हो जिस पर Wonder Woman का जवाब ता इसमें सीखना क्या है तुमारा लव बहुत ही ज्यादा है बले ही वो इसके लिए वर्दी ना हो जिस पर वो उससे कहती है कि मैं इस पॉइंट पर कुछ बार नहीं करना चाहती और वो दोनों ही आगे बढ़ते है बलैक लैंटेंस की तरफ जहापर कैरल उससे कहती है कि हमें इन सभी को कंट्रोल में करना होगा और कुछ लव यहाँ पर भी स्प्रेड करना होगा आगे वो बाताती है कि यहाँ पर तो बहुत सारे है लेकिन कैरल आगे बढ़के उन सभी को एक कंस्ट्रक्ट में कैद कर देती है और वो आगे बढ़ते होई कहती है कि यहाँ पर बहुत सारे है अम इन्हें अकेले नहीं आरा सकते है और तभी वो मैक्स की तरफ बढ़ती है जापर मैक्स कहता है, वो देखो, मेरे कल्फिड आ चुकी है, और वो उसकी तरफ एक रोप ठेकते हुए कहता है, और मुझे पता है कि तुमने अभी क्या पहन रखा है, इसलिए जवाब देने की ज़रूरत नहीं है, और वो फंदा उसके गले में जाकर अटकता है, और वो उ उसे एक कंस्ट्रक्ट में केट करके, उस कंस्ट्रक्ट को एक की पंच में तोड़ देती है, और तभी कैरल उसकी तरफ देखते हुए कहती है, यह जल्दी रिफॉर्म हो जाएंगे, और हमें डिस्ट्रॉय करने के लिए ग्रीन की ज़रूरत पड़ेगी, और इतना कहकर कै के लिए लेकिन तभी वो एक शील्ड क्रेट करके उन ब्लैक लैंडर से बची रही थी, कि तभी मेरा उसकी तरफ देखती है, और यहाँ पर वंडर वुमन एक बच्चा हुआ टोकड़ा जो की मैक्स का था उसे किक करती है, लेकिन तभी उस कंस्ट्रक्ट की हुई शील्ड गुशा है, और इस गुशे ने उसे कंजूम कर लिया है, लेकिन यह फेवरेबल ग्राउंड नहीं है, तो टाइम आ चुका है कि हम ग्राउंड चेंज करें, और वो उड़कर वहाँ से जाई रही थी, यह तभी मेरा उसका फाव पकड़कर उसके पैर में अपना ट्राइड गरा देती है, और मेरा जाकर गिरती है ब्लैक लैंटन के बीच, लेकिन मेरा अब एक रेड लैंटन बन चुकी थी, और वो इसी वज़े से अपने रेज का इस्तमाल करके कुछ पॉर्म्स क्रेट करती है उन ब्लैक लैंटन को मारने के लिए, और तभी वन्रोंड कह रही थ मैं उसके रिंग का रेड हैस फिल कर सकती हूँ, बहुत ज्यादा है, मैं उसकी मेमरीज और हाडवरेक सर्च कर रही हूँ, लेकिन इसके लिए ये चीज़ काफी नहीं है, और तभी हम देखते हैं कि मेरा को काफी सभी लैंटन धिरे धिरे करके घहर लेते हैं, लेकिन उनक कारल से कहती है कि मैं मेरा को बचा रही हूँ, और उसने मेरे साथ तब फाइट की थी, जब मैं एक ब्लाक एंटन परसनलेटी थी, तो अब मैं उसे शांत करने के कोशिश कर रही हूँ, जिस पर कारल कहती है, नहीं, वो एक रेड लैंटन है, और तुम उस तरह के गुसे को कभी भी शात नहीं कर पाओगी, लेकिन फिर भी वंअडेर वोमन कह रही थी, मेरा मेरी बात सुनो, मेरी वाईस पर ध्यांदो, मैं तुमारी फ्रेंड हूँ, दुश्मन नहीं, लेकिन फिर भी मेरा उस पर अटैक परटैक किये जा रही थी, और थोडी घ़र तक, वंडर कहती है कि यह सिर्फ फुच्छा नहीं है यह हैट है मेरे रिंग ने इसका हाठ खुचने की कोशिश की लेकिन यह बहुत टीप टपक नहीं काम कर पाए अब लगता है कि इस रिंग को किसी और की जरुत पड़ेगी और यह रिंग अकेले यह काम नहीं कर सकती और तभी हम सब्सक्राइब और बाकिस सभी मिम्रिस देख रही थी और वहीं पर नीचे हम देखते हैं कि वंटरों मन का कैदा होने से लेकर एक वार्यर बनना और अब तक का सफर हमें दिखाए जाता है और उसके बाद दोनों ही वहाँ पर नीचे बेठ जाते हैं जहाँ पर कैरल करती है मेरा की तरफ तब मेरा उससे पूछती है कि लासो ने मुझे वह दिखाया जो कि तुमने कभी भी नहीं कहा था तुमने इसके बारे में कभी कुछ भी नहीं कहा एक शब्तक नहीं इस पर वंडरों मन कहती है कि इसमें बताना क्या था इसके बारे में बताने की कुछ जरूर थी नहीं थी लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है इन सभी के लिए लेकिन हमारे लिए नहीं अगर हम इस रात से सर्वाइब कर पाए और तभी दुसरी तरफ से आवाज आती है कि हम इससे सर्वाइब करेंगे और तभी हम देखते हैं कि बाकि सभी लैंटन कॉप्स के लीडर्स अपने अपने पार्ट्रिस के साथ थे या पर हेल जॉर्टन कह रहा था इन फैक्ट हम अभी इस रात को ही मारने वाले हैं और अब हम इसी काम पर चलेंगे और वही पर हम देख सकते हैं कि लार्फ लिज अभी भी लेक ले उतर याने के और इस लेक्टन पर गुस्सा कर रहा था क्योंकि उसने उसकी रिंग रिप्लिकेट करके अब उसे पहन लिया था और विचारा लेक्स ले उतर बिना कुछ कहे उसकी मार खाए जा रहा था तो इसकी साथ ये विडियो ये पर कत्म होता है तो आप मुझे कमेट करके बताए कि आपको विडियो कैसा लगा और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और सथ-सथ इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तके लिए थैंक्यू फ्रेंड्स एंट्यू देलाइब और जय हिन